Parts of speech, शब्द भेद। और आज हम पढ़ने जा रहे हैं इसमें the preposition. The next topic is the preposition, जिसे हिंदी में कहते हैं संबंध बोधक, PREPOSITION। आप ये शब्द को देख लें, प्री और पोजीशन। पोजीशन यानी स्थान और प्री यानी पहले। हिंदी में इसे कहते हैं संबंध बोधक, जो संबंध का बोधन कराए, जो संबंध का बोध कराए। So this is the after noun, pronoun, adjective, verb, adverb. We come to the sixth part of the parts of speech, and that is the preposition. Let's take some examples before we analyze it. इससे पहले कि हम उसको विस्तार से समझें, थोड़ा हम उदाहरण कुछ देखें। और पहला है, there is a cow in the field. There is a cow in the field, right? Second is, he is fond of tea. He is fond of tea. Third, the cat jumped off the chair. The cat jumped off the chair, O double F. So here are three sentences and something is, uh, written in italics. In, off and O double F, off. These words are prepositions, जो संबंध बनाते हैं, जोड़ते हैं, कनेक्ट करते हैं। कुछ इस तरह का इसका अर्थ निकलेगा, लेकिन अब हम विस्तार से जानें। जो पहला सेंटेंस आपने देखा, there is a cow in the field, ये जो शब्द है इसमें इन जो है, इन दो वस्तुओं के संबंध को बता रहा है। कौन से? काउ और field. There is a cow in the field, cow और फील्ड के बीच के संबंध को बता रहा है कि फील्ड में काउ है, राइट। दूसरा जो शब्द इसमें ऑफ है, ये फॉन्ड, फॉन्ड मतलब प्यारा, फॉन्ड मतलब प्यारा, पसंदीदा, पसंदीदा, पसंद आना। He is fond of tea, तो ये फॉन्ड विशेषण का है, उसकी विशेष विशेषता और टी के संबंध को, यानी विशेषण और संज्ञा के संबंध को बता रहा है। पहले में संज्ञा और संज्ञा के संबंध को बता रहा था, दूसरे में विशेषता, विशेषण और संज्ञा के संबंध को बता रहा है। फॉन्ड ऑफ़ टी, ऑफ़ शब्द जो है। और तीसरे में जो ओ डबल एफ़ ऑफ़ है, jumped off the chair, the cat jumped off the chair. इसमें क्या हो रहा है? इसमें ऑफ़ शब्द है, जो जम्प्ड जो क्रिया है, क्रिया का संबंध कुर्सी से बता रहा है। पहले में संज्ञा का संबंध, दो संज्ञाएँ, संज्ञा का संबंध संज्ञा से, दूसरे में विशेषण का संबंध संज्ञा से, और तीसरे में क्रिया का संबंध संज्ञा से। तो ये संबंध बता रहा, एक दूसरे के रिलेशन बता रहा। रिलेशन में ये बता रहा है कि मैदान में गाय है, चाय पसंद है, पसंदगी, पसंदीदा, पसंद और चाय के बीच में संबंध बता रहा है। क्रिया जंप, कूदना और कुर्सी के बीच में संबंध बता रहा है। तो ये जो इन, ऑफ़ और ओ डबल एफ़ ऑफ़ है, ये क्या कहलाते हैं? संबंध बोधक शब्द, क्योंकि ये संबंध बता रहे हैं, they are relating to each other, संबंध कर रहे हैं, इसलिए क्या कहलाते हैं? संबंध बोधक। और अंग्रेजी में PREPOSITION. अब PREPOSITION क्यों इसे बोलते हैं अंग्रेजी में? संबंध बोधक क्यों है ये तो आप समझ गए, PREPOSITION क्यों बोलते हैं? या हम पहले संबंध बोधक समझ लें, वो शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम से पहले जिसका उपयोग होता है और संज्ञा या सर्वनाम द्वारा संकेतित का संबंध बताता है। संज्ञा, सर्वनाम या क्रिया के साथ इसका संबंध बताता है, उसे हम संबंध बोधक कहते हैं। याद रखेंगे, इनका उपयोग संज्ञा या सर्वनाम से पहले होता है, राइट। तो ये हुई संबंध बोधक की परिभाषा। और पहले होता है, ये हिंदी में जो मैंने बताया इसे ही हम कहेंगे बिफोर, पहले, बिफोर, प्री यानी बिफोर, प्री यानी बिफोर। तो PREPOSITION, जिसकी पोजीशन पहले हो, किसके पहले? संज्ञा या सर्वनाम से पहले हो। संज्ञा या सर्वनाम से जिनकी पोजीशन पहले हो और संज्ञा या सर्वनाम से जो संबंध बताता हो, इसलिए इनको PREPOSITION अंग्रेजी में कहते हैं। वह जो पहले रखा जाए। क्या अर्थ हुआ PREPOSITION? मतलब वह जो पहले रखा जाए। Am I clear now? So आप समझ गए हैं कि शब्दों के संबंध बताने के लिए जिन शब्दों का उपयोग होता है, संज्ञा, सर्वनाम, या संज्ञा संज्ञा या क्रिया संज्ञा, इनके बीच में जो संबंध बताने के लिए होता है वो संबंध बोधक कहलाता है या PREPOSITION कहलाता है। पहले वाक्य में आपने देखा एक संज्ञा दूसरे संज्ञा को जोड़ रही है, दूसरे में आपने देखा एक संज्ञा एक विशेषण से जुड़ी है, और तीसरे में आपने देखा क्रिया से जुड़ी है। जंप, जंप क्रिया है, एक्शन है। तो संबंध बोधक के साथ संज्ञा या सर्वनाम को संबंध बोधक के साथ जिस संज्ञा या सर्वनाम का हम उपयोग करते हैं उसे कर्म कहते हैं, ऑब्जेक्ट कहते हैं। एम आई क्लियर? जिस संज्ञा या सर्वनाम का हम प्रयोग करते हैं संबंध बोधक के साथ उसे हम ऑब्जेक्ट कहते हैं। इस तरह जो पहला वाक्य है उसमें ऑब्जेक्ट क्या हुआ? फील्ड जो है वो संज्ञा कर्म कारक है, है संज्ञा पर ऑब्जेक्ट, राइट? एक्यूजेटिव हम कह सकते हैं, एक्यूजेटिव फील्ड। दूसरे में, दूसरे में क्या है संबंध कारक? दूसरे वाक्य में हम कह सकते हैं कि, आ, चेयर, तो ही जम्प्ड ऑफ the chair. तीसरे में off the chair, fond of tea, और ऑफ जो है ये संबंध कारक बता रहा है और कर्म से, कर्म से इसको जोड़ रहे हैं जिसे हम एक्यूजेटिव कहते हैं। Similarly another, the road runs over the hill and plain. एक यदि हम वाक्य लें, the road runs over the hills and plains. अब यहाँ दो दो संज्ञाएँ आ गई, तो ओवर लेकिन पहले है ओवर हिल्स एंड प्लेन्स, तो हिल्स एंड प्लेन्स को जोड़ रहा है तो रन ओवर। तो संबंध बोधक के दो या दो से अधिक कर्म हो सकते हैं। हिल भी है कर्म और प्लेन्स भी है कर्म। प्लेन यानी मैदान और हिल माने पहाड़। तो the road runs over hill and plains. जो सामान्य तरीके से हम बात करें तो सामान्य तरीके से संबंध बोधक प्रायः कर्म से पहले आता है। ये चीज़ आपको समझनी, किससे पहले आता है? कर्म से पहले आता है, पर कभी-कभी बाद में भी आता है, लेकिन नॉर्मली कर्म से पहले आता है। जैसे यहाँ आपने देखा over hill and plain, fond of tea, in the field, so it is coming before accusative case. Let's take further examples. Here is the watch that you asked for.
ये कौन सा एग्जाम्पल हो गया? इसमें बाद में आ रहा है, संबंध बोधक जो है वो कर्म के बाद आ रहा है। मैंने पहले कहा आपको, सामान्यतया ये पहले आता है, कर्म के पहले, एक्यूजेटिव केस के पहले, और उसके उदाहरण हमने पढ़े। अब यहाँ देखिए, here is the watch that you asked for. For is preposition, लेकिन ये सबसे आखिरी में आ रहा है, कर्म पहले आ चुका है। That is the boy, that is the boy I was speaking of. That is the boy I was speaking of. Boy और ऑफ बाद में आया। What are you looking for? Looking क्रिया है, क्रिया के पहले आना चाहिए, पर ये बाद में आ रहा है। Looking for, what are you looking for? What are you thinking of? So generally preposition comes before, but there are examples where it comes afterward also. Is it clear? Now, for, from, in, ये कालवाचक या स्थानवाचक संज्ञाओं से पहले ये कई बार ये लुप्त हो जाते हैं, गायब हो जाते हैं, इसे हाइड कर देते हैं, जिसे हम बोलेंगे हाइड कर दिया जाता है। We did, we did it last week, we did it last week. इसमें कौन सा PREPOSITION गायब है? बिना PREPOSITION के कैसे बन रहा है वाक्य? कोई सा एक PREPOSITION को हमने हाइड कर दिया। We did it last week, we did it in last week, in को हमने गायब कर दिया, साइलेंट रख दिया, हटा दिया। I cannot walk a yard, I cannot walk a yard, I cannot walk a kilometre. कौन सा PREPOSITION इसमें गायब होगा? हिंदी में क्या बोलेंगे? मैं अब एक किलोमीटर नहीं चल सकता, मैं अब नहीं चल सकता। तो यहाँ तो कोई ऐसे संबंध, लेकिन अंग्रेजी में for a kilometre, I cannot walk for a kilometre, for. Wait a minute, कौन सा PREPOSITION यहाँ हाइड किया? वेट फॉर ए मिनट। तो कई बार हम प्रीपोजिशंस को गायब कर देते हैं, हटा देते हैं अपने कन्वीनियंस के लिए, और मीनिंग वही रहता है। सिंपल प्रीपोजिशंस, अभी तक जो हमने देखा for, of, in, on, over, ये सब सिंपल PREPOSITION थे, बड़े सादे।
Out, in, over, for, they were simple, simple preposition, जैसा शब्दों को देखकर ही लगता है। अब थोड़ा सा कंपाउंड PREPOSITION भी होते हैं which are little longer and they carry more than one word within it. एक से ज़्यादा शब्द ये अपने में लिए हुए हैं, समाहित किए हुए हैं, तो उनको कहते हैं कंपाउंड, PREPOSITION या संयुक्त संबोधक। किसी संज्ञा विशेषण या क्रिया विशेषण में कोई संबंध लगाने, लगाने से बन जाते हैं। ये जो कंपाउंड जो है, इसको किसी क्रिया में लगा दो, किसी विशेषण में लगा दो या, आ, किसी सर्वनाम में लगा दो, तो संयुक्त सम-, संबंध बोधक बन जाते हैं। वो कौन से वर्ड हैं जिनको हम जोड़ दें संज्ञा में, सर्वनाम में या क्रिया में? सामान्यतः वो वर्ड हैं ए या बी ई बी, ए या बी ई बी। ए जोड़ने से कैसे बनता है? About, above, across, along, among. ये ए के जोड़ने से संयुक्त कंपाउंड बन गया और ये डबल सिलेबल हो गया। अबाउट, अलोंग, अमंग, राइट, संयुक्त। बी ई को जोड़ के कैसे? Before, beyond, beside, between, inside, outside, within, without. ये कंपाउंड के एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट is phrase PREPOSITION. अंग्रेजी में सबसे ज़्यादा जो, अ, उपयोग होता है, वाक्य बनते हैं, वो फ्रेज PREPOSITION से। हर क्रिया के साथ सिंपल PREPOSITION जितने हैं उनको जोड़ के आप नए अर्थ बना सकते हैं। मैं फिर से दोहरा दूं, हर क्रिया, आप एक क्रिया लीजिए जैसे go, go over, go on, go out, go up, go down, go at. Go का मीनिंग होता है जाना, लेकिन देखिए गो डाउन का कुछ और अर्थ है, गो अप, गो एट, इन सब के अलग-अलग अर्थ हैं। गेट को लीजिए, बहुत कॉमन यूज होता है गेट का। गेट अप, गेट मतलब पाना, गेट अप उठना, गेट डाउन उतर जाना, गेट ऑन जारी रखना, गेट ओवर उबर जाना, गेट आउट बाहर निकल जाना। PREPOSITION लगाकर, सिंपल PREPOSITION की बात कर रहा हूं, सिंपल PREPOSITION लगाकर आप एक वर्ब के कई वर्ब बना सकते हैं, एक वर्ब वर्ड के कई अर्थ बना सकते हैं। लेकिन हाँ, PREPOSITION अलग-अलग रहेगा तो अलग-अलग अर्थ होंगे। फॉर एग्जाम्पल, जिसे हम कहते हैं, इनको क्या कहते हैं? Phrase preposition. What are they called? Phrase preposition. According to, along with, away from, because of, by means of, by virtue of, etcetera etcetera, in spite of, instead of, in course of, in front of, in order to, in order to do well, I am working hard. In course of my discussion, he disclosed to me this fact. He was away from Raipur for so many years. By virtue of his hard work, he came first. By way of gift, I gave him a watch. By way of a gift, एक गिफ्ट के रूप में मैंने, बाय वे ऑफ, यहाँ वे का अर्थ होता है जाना, पर यहाँ नहीं है। बाय वे ऑफ मतलब के स्थान के लिए, की तरह, घड़ी की, गिफ्ट की तरह मैंने उसे दिया। Because of के कारण, because के बाद हमेशा ऑफ आएगा, because of, by dint of, according to, ये वे शब्द हैं, अब अभी ख्याल रखेंगे, ये वे शब्द हैं, वे फ्रेज हैं जिसमें जो लिखा हुआ है वही होगा। अकॉर्डिंग के बाद अकॉर्डिंग फ्रॉम नहीं आता, अकॉर्डिंग इन नहीं आता, अकॉर्डिंग आउट नहीं आता, अकॉर्डिंग के बाद हमेशा टू ही आएगा, ये याद रखना है आपको। तो ऐसे बहुत सारे फ्रेजल प्रीपोजिशंस हैं या फ्रेज प्रीपोजिशंस हैं जिसमें ये तय है कि कौन सा PREPOSITION इस वर्ब के साथ लगे, इस वर्ड के साथ लगेगा, वर्ब नहीं वर्ड के साथ। इंस्टेड के बाद ऑफ ही लगेगा, instead of, instead of you he must go, उसके बदले वो जाएगा। इन प्लेस ऑफ के स्थान पर, उसके स्थान पर वह जाएगा। इन कोर्स ऑफ In course of my discussion he disclosed, के दौरान, इन कोर्स ऑफ मतलब के दौरान, इन ऑर्डर टू मतलब in order to reach the top he took the car, ऊपर तक के लिए, इन ऑर्डर टू का मतलब हो गया के लिए। तो मैं फिर से दोहराऊं, फ्रेजल वर्ब्स, एडवर्ब्स वे एडवर्ब्स हैं जिसमें वही PREPOSITION लगते हैं एक ही, और कोई दूसरा PREPOSITION नहीं लगता। मैंने अभी आपको गेट और गो का उदाहरण दिया, और लेकिन इसमें मैंने आपको बताया कि गेट के साथ कई तरह के PREPOSITION लग सकते हैं और हर PREPOSITION के साथ उसके अलग मीनिंग हो जाते हैं। पर यहाँ पे जो मैं बात कर रहा हूँ अभी, right now I am telling you that these phrasal words, phrase prepositions are fixed. You cannot change and you cannot replace these prepositions with other prepositions here. According के साथ to ही लगेगा, along के साथ with ही लगेगा, away के साथ हमेशा from ही लगेगा, because के साथ हमेशा of ही लगेगा। दूसरे शब्दों में आप ये दो शब्दों को जो देख रहे हैं इनको एक मानते हुए इसको एक तरीके से कंठस्थ करें, एक मान लें इनको। Because के साथ ऑफ ही लगेगा तो हम हमेशा because of, because of ही समझें और उसे एक तरीके से एक शब्द की तरह प्रैक्टिस करें, अभ्यास करें। यद्यपि ऑफ जो है वो PREPOSITION है, तो ऐसे बहुत सारे शब्द हैं, बहुत सारे, तो उनको सबको यहाँ नहीं बताया जा सकता, but you should know that there are phrase words with two words, one of them is preposition and those prepositions are fixed for those words, irreplaceable, they cannot be replaced or changed. On behalf of the staff, behalf of, on behalf of the staff, on behalf of the staff, he read the address, उसने भाषण पढ़ा स्टाफ के स्थान पर, स्टाफ के ओर से, on behalf of staff, staff की तरफ से। Instead of talking, prove your worth by doing, बात करने के बदले, के बदले, इंस्टेड ऑफ के बदले। Next is there is a big tree in front of my house, मेरे घर के सामने, इन फ्रंट ऑफ, फ्रंट माने सामने, पर हमेशा वो फ्रेज वैसा ही रहेगा, in front of. In course of his research he met with many difficulties. In course of his research he met with many difficulties. In course of, के दौरान, के दौरान। Similarly, he acted according to my instruction, according to, में के अनुसार, अकॉर्डिंग टू मतलब के अनुसार। So this way the line will go on, the, the information will go on, but then that you develop with the passage of time. What you need to understand is that these are phrase prepositions whose position is fixed. Only those prepositions can come with these words and having a single meaning, singular meaning. Preposition या संबंध बोधक, इसके बारे में बात करते हुए हम आगे अगले बिंदु पर आते हैं। We come to the next point of preposition. There is a set of words which have ing at the end, at the end of each word, ing. And by adding this ing, we use them as preposition, those words, because they connect the two, क्योंकि वो संबंध बना देते हैं और चूंकि संबंध बोधक हो जाते हैं इसलिए इन शब्दों को हम prePOSITION कहते हैं। उदाहरण के लिए ऐसे शब्दों में जो बहुत ज़्यादा उपयोग जिनका होता है, मैं केवल उन्हीं की बात करूंगा, अन्यथा ऐसे तो बहुत सारे शब्द हैं। तीन शब्द बहुत ज़्यादा उपयोग होते हैं। एक तो है barring, B A double R I N G. Barring मतलब क्या होता है? Barring means excepting, apart from, के अलावा, अपार्ट फ्रॉम, इसको छोड़ दे तो, इसको छोड़कर। Barring accident the mail will arrive tomorrow. Barring accident the mail will arrive tomorrow. इसको छोड़ दें, इस बात को, इसकी चर्चा ना करें तो मेल कल पहुंच जाएगी, बारिंग एक्सीडेंट। दूसरा है कंसर्निंग। कंसर्निंग मतलब, uh, about, I am talking about it, concerning this matter, about this matter, इस विषय के बारे में, अबाउट माने के बारे में। I am talking about my life, मैं अपने जीवन के बारे में बात कर रहा हूँ। अबाउट, रिमेंबर, अबाउट और अबव दोनों में अंतर है। अबव यानी ऊपर और अबाउट माने के बारे में, A B O U T, about. So concerning, I N G, concern माने चिंता, कंसर्न माने चिंता, कंसर्निंग से संबंधित, से संबंधित, अबाउट के बारे में। यस्टरडेज फायर, यस्टरडेज फायर हम आगे लगाते हैं। इसमें देखिए शुरू में आईएनजी वाला वर्ड आ जाता है, यानी prePOSITION शुरू में ही आ जाता है। Concerning yesterday's fire there are many rumours. Concerning yesterday's fire there are many rumours. हम और भी दूसरे तरीके से बोले, about yesterday's fire there are many rumours. Rumour मतलब, र्यूमर का अर्थ होता है, अ, अफवाह। र्यूमर का अर्थ होता है अफवाह। बहुत सारे कल के फायर के बारे में, कल के फायर आग के बाबत बहुत सारी अफवाहें हैं। So barring and concerning. And third common word which we very much often use is considering. Considering means taking into account, इसको ध्यान में रखते हुए। कंसिडरिंग का अर्थ होता है इसको ध्यान में रखते हुए। Considering the quality the price is very high. Considering the quality the price is very high. आप बाजार जाते हैं एक सामान खरीदने के लिए, उसकी कीमत बहुत ज़्यादा दिखती है। आप अपने मित्र से पूछते हैं ये कैसा है, ठीक लग रहा है क्या? मार्केट में तो 300 में मिलता है, ये 500 रुपये में मिल रहा है, is it okay? आपका फ्रेंड बोलेगा कि इसकी क्वालिटी को देखते हुए कीमत ज़्यादा लग रही है, तो इसकी क्वालिटी को देखते हुए के लिए इतना लंबा जो है उसके लिए है considering. Considering the quality the price is very high. तीनों शब्दों में आईएनजी लगा है। तीनों श-, और सामान्यतः आईएनजी जो हम लगाते हैं तो वो टेंस में लगाते हैं, सामान्यतः टेंस में। कई बार उसको नाउन बनाने के लिए लगाते हैं। एक क्रिया को, एक्शन को नाउन बनाने के लिए, जैसे स्लीप से sleeping, sleeping is good, sleeping is good, वहाँ आईएनजी लगा है पर वहाँ वो नाउन है। यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर कंसिडरिंग का अर्थ कोई क्रिया का, का, आ, रूप नहीं है, किसी क्रिया के बारे में चर्चा नहीं हो रही है, किसी संज्ञा के बारे में चर्चा नहीं हो रही है, बल्कि ये बिल्कुल अलग शब्द है। Concerning the fire, concerning the quality, the price is very high. Considering the quality, sorry, considering the quality, the price is very high. Concerning the fire, there are many rumours. अब आप समझ गए। और ये तीन शब्द बहुत काम के हैं, बहुत बार-बार इसका उपयोग होता है। So remember these three prepositions which are used beforehand. ऐसे ही ड्यूरिंग, एक और word during. During summers the animals move away to colder regions. During summer, वहाँ I N G लगाने से ड्यूर, डी यू आर कोई अलग शब्द नहीं है जिसमें I N G जुड़ गया है ना। ड्यूरिंग एक ही वर्ड है, डी यू आर उसमें I N G जुड़ा है ऐसा ना सोचें। तो ड्यूरिंग समर, गर्मी में जानवर ठंडी जगह चले जाते हैं। During summer animals move to colder places, तो ये ड्यूरिंग हो गया, right. Regarding, another word regarding के संबंध में। Regarding his health, regarding his health I have nothing good to say. उसके स्वास्थ्य के बारे में मुझे कुछ अच्छा कहने लायक नहीं है, मेरे पास कुछ अच्छा कहने लायक नहीं है। Regarding his health I have nothing good to say, nothing good to say. So this is how, uh, I N G is there in few of these words, and these words are also used as preposition, but not after the kriya or anything, but right at the beginning. Now let's see few sentences. You have to identify preposition and you have to tell that this preposition is used in respect of which word, in respect to which word. निम्नलिखित इन वाक्यों में संबंध बोधक देखो कौन से हैं और बताएं कि ये किस शब्द को नियंत्रित कर रहे हैं। For example, little Jack Horner sat in a corner. Little Jack Horner sat in a corner. अब यहां पर क्या शब्द है? Little Jack Horner sat in a corner. Preposition क्या है? इन। किसके लिए यूज हो रहा है? सैट इन ए कॉर्नर। तो किसके संबंध है? कॉर्नर से, right. Next is old Mother Hubbard, she went into a cupboard. Old Mother Hubbard, she went into a cupboard. Into संबंध बोधक, कबर्ड उसके लिए यूज हो रहा। The lion and the unicorn fought for the crown. The lion and unicorn fought for the crown.
एंड है क्या prePOSITION? नहीं। एंड दो शब्दों को जोड़ रहा है, लायन एंड यूनिकॉर्न, इनको। दूसरा कौन सा शब्द आपको लगता है? फॉर the crown, के लिए, क्राउन के लिए। Fought, fight, fought, fought, crown के लिए लड़ रहे हैं। Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty sat on a wall. On a wall. On is again preposition. On a wall. So this is again a preposition and it is connected to what word? On a wall, right? Next is, she sat by the fire. She sat by the fire and told me a tale. कौन सा शब्द? देखिए, टू सिट माने बैठना। She sat by the fire, आग के बाजू में बैठी और उसने मुझे एक कहानी सुनाई। टेल, स्पेलिंग देखिए, T A L E, tale यानी कहानी, टेल यानी किस्सा। और एक टेल होता है T A I L, tail का मतलब पूंछ। जानवरों की जो पूंछ होती है उसको टेल बोलते हैं, लेकिन उसकी स्पेलिंग है टी ए आई एल। और एक होता है टेल, थोड़ा सा खींच के बोलना पड़ता है, टेल। टेल माने बताना, वो एक क्रिया है। टू टेल यानी बताना, tell, told, told. Don't tell me that you are doing something right. मुझे मत बताओ कि तुम कुछ सही कर रहे हो। Don't tell me, don't tell me, मुझे मत समझाओ, मुझे मत बताओ। ऐसा झड़क के जब बोलना होता है तो हम टेल का उपयोग बहुत बार कर, don't tell me. तो टेल, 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 तीन शब्द हो गए, थोड़ा सा उच्चारण का अंतर, थोड़ा स्पेलिंग का अंतर। And, uh, let's do the last one. Rain, rain, go to Spain and never come back again. Rain, rain, go to Spain and never come back again. Which one is preposition? To Spain. Spain एक जगह का नाम है। Spain. Rain, rain, to go to Spain. So this is enough for you to understand what is a preposition and how to identify preposition, different types of prepositions.
Now say another three more sentences in this regard. इन वाक्यों में आपको क्या करना है? संबंध बोधकों को क्रिया विशेषणों से अलग करना। किससे अलग करना है? क्रिया विशेषणों से अलग करना। निम्न वाक्यों में संबंध बोधक को क्रिया विशेषण से अलग करना है। कौन सा है इसमें? कम डाउन। कम डाउन में संबोधक कौन सा है? क्रिया विशेषण कौन सा है? Come to down. We sailed down the river, another one, identify. पता करिए इसमें से कौन सा संबोधक है, कौन सा संबंध बोधक है, कौन सा PREPOSITION है। The man walked round the house. The man walked round the house. Which one is preposition? He sat on a stool. He sat on a stool. Identify the preposition. And the last is the carriage moved on. The carriage, carriage मतलब, अ, पालकी या कैरिज मतलब कैरियर जिसमें बैठ के कोई जाता हो या ले जाया जाता हो सामान, उसे कैरिज बोलते हैं। The carriage moved on, कौन सा है इसमें? Identify preposition and separate it from adverb.